दोस्तों, आज का टॉपिक होगा Buccholz Relay. ये बहुत इम्पोर्टेंट रिले है। इसमें क्या होता है, इसमें ट्रांसफार्मर का पूरा इंटरनल और इंसिपिएंट फॉल्ट जो होता है उसका आइडेंटिफिकेशन ये रिले करते हैं। तो ये ट्रांसफार्मर का मेन टैंक है, ट्रांसफार्मर का मेन टैंक है, बुशिंग है, ये रेडिएटर, ये जो पाइप है कंजर्वेटर टू मेन टैंक का पाइप का बीच में ये Buccholz Relay इंस्टॉल होता है। इसमें क्या होता है, Buccholz Relay के पहले भी एक वाल्व रहता है और Buccholz Relay के बाद भी, भी एक वाल्व रहता है। और Buccholz Relay के ऊपर में ये जो वाल्व दिखाई दे रहा है, ये वाल्व जो गैस एक्चुएट, एक्चुअली ये रिले गैस एक्चुएटेड रिले होता है। तो इसमें क्या होता है, अगर अंदर ट्रांसफार्मर का अंदर में कोई गैस जनरेट होता है, वो गैस इधर से रिलीज़ करना पड़ता है। <clears throat> डिफरेंट डिफरेंट ट्रांसफार्मर में डिफरेंट डिफरेंट वाल्व होता है। ये वाल्व एक्चुअली कुछ कुछ ट्रांसफार्मर में क्या होता है, ये वाल्व इधर से निकल कर पूरा नीचे तक रहता है, नीचे तक रहता है। ये, ये दोनों तरफ दो वाल्व नीचे तक रहता है। एक्चुअली ये गैस कलेक्ट करने के लिए होता है, एनालिसिस के लिए, ये कौन सा गैस जनरेट हुआ है अंदर में, और वही गैस से पता चलता है ट्रांसफार्मर का अंदर में कोई प्रॉब्लम हुआ है, को, कुछ नहीं हुआ है। सो ये एक सिंप्लीफाइड डायग्राम है ट्रांसफार्मर का, एंड Buccholz Relay का इंस्टॉलेशन प्लेस भी इधर दिखाई दे रहा है। सो एक्चुअली Buccholz Relay क्या होता है, गैस एक्चुएटेड रिले है। इसका फंक्शन क्या होता है, पहले ये अलार्म सर्किट को एक्टिव करता है, बाद में क्या करता है, ये ट्रिप सर्किट को, ट्रिप सर्किट को एक्टिवेट करता है। अगर ट्रांसफार्मर का अंदर में कोई इंसिपिएंट और इंटरनल फॉल्ट हो गया है तो उसमें क्या होगा, गैस जनरेट होगा, वो गैस इस पाइप से आएगा, इस जो Buccholz Relay है, Buccholz Relay का अंदर में वो स्टक हो जाएगा। अगर Buccholz Relay का अंदर में स्टक हो जाएगा <clears throat> तो उसमें क्या होगा, ऑयल लेवल नीचे आ जाएगा। ऑयल लेवल नीचे आ जाएगा तो इसका फ्लोट का जो मरकरी स्विच होता है वो मरकरी स्विच ऑपरेट हो जाएगा, अलार्म सर्किट आ जाएगा, अलार्म सर्किट आ जाएगा। तो इसमें, इसमें इसका जो डायग्राम है Buccholz Relay का बढ़िया डायग्राम वो बाद में डिस्कस करेंगे। पहले एडवांटेज, इसका एडवांटेज क्या होता है, सिंपल प्रोटेक्शन है। ये वाला सिंपल प्रोटेक्शन, एक्चुअली इसमें कोई दिक्कत नहीं है, सिंपल प्रोटेक्शन गैस जनरेट होगा या ऑपरेट होगा। और अर्लियर स्टेज डिटेक्शन, अगर कुछ गैस भी जनरेट हुआ और एयर बबल्स भी जनरेट हुआ, ये ये अलार्म दे देगा। सो अर्ली स्टेज डिटेक्शन होता है। डिसएडवांटेज क्या होता है? Only the oil immerse transformer में यूज़ होता है, ड्राई ट्रांसफार्मर में नहीं यूज़ होता है। और oil level depends, it's it's depends on the oil level. Actually इसका ऑयल लेवल अगर कम गया, ऊपर में गैस स्टार्ट हो गया तो ये ऑपरेट होगा, ठीक है। तो इसका बढ़िया डायग्राम ये वाला है। इसमें क्या होता है, ये हिंज पोजीशन है, फिक्स्ड पोजीशन है। Buchholz Relay का अंदर का पिक्चर है ये। Buchholz Relay का अंदर में होता, होता है ये सब। Buchholz Relay का अंदर का पिक्चर है। सो क्या होगा, <clears throat> इसमें ये हिंज होता है, ये फ्लोट होता है। अगर पूरा Buchholz Relay ऑयल का ऑयल है तो उसमें फ्लोट क्या होगा, इसमें टच होगा। फ्लोट इसमें टच होगा तो ये जो मरकरी स्विच है इसका अंदर जो मरकरी दिखाई दे रहा है, ये मरकरी यही तक रहेगा। अगर आ, कोई गैस फॉर्मेशन हुआ तो वो मेन टैंक से गैस आके इधर स्टक हो जाएगा। अगर कोई गैस आएगा तो गैस क्या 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 गैस होता है, जो डिकम्पोजिशन होता है ट्रांसफार्मर का अंदर में, कोई फ्लैशिंग हुआ है, कोई आर्किंग हुआ है, तो उसमें हाइड्रोजन गैस और लाइट गैस जनरेट होता है। तो लाइट गैस क्या होता है, इधर से आके Buchholz Relay में स्टक हो जाता है। तो Buchholz Relay में स्टक हो जाएगा तो ये जो ऑयल लेवल है ना, ये नीचे आ जाएगा। ऑयल लेवल नीचे आ जाएगा तो क्या होगा, ये फ्लोटिंग नहीं होगा, ये तो ऑयल लेवल जिधर है उधर आ जाएगा। सपोज ऑयल लेवल यही तक आ गया तो ये फ्लोट भी यही तक आ जाएगा। तो उसमें क्या होगा, ये जो मरकरी स्विच है, ये मरकरी स्विच का जो एन एनओ कॉन्टैक्ट है, एन सी कॉन्टैक्ट बन जाएगा। एन सी कॉन्टैक्ट बन जाएगा तो इसमें अलार्म सर्किट में डीसी थ्रू हो जाएगा। अगर डीसी थ्रू हो गया तो क्या होगा, डीसी थ्रू हो गया तो अलार्म सर्किट जो एनाउंसिएटर है वो उसका बाजार साउंड देगा, तो अलर्ट हो जाएगा जो गैस फॉर्मेशन हुआ है और एनीथिंग एयर बबल्स इसमें जनरेट हुआ है, ठीक है। तो इसके बाद क्या होता है, अगर ट्रांसफार्मर का अंदर में huge amount of gas generate होता है और बढ़िया फॉल्ट होगा तो क्या होगा, इसमें ज़्यादा अमाउंट ऑफ गैसेस आएगा। तो ज़्यादा अमाउंट ऑफ गैसेस इधर से पास करेगा तो इसका प्रेशर कहाँ पड़ेगा, ये फ्लैप में मारेगा। ये फ्लैप में मारेगा तो फ्लैप का ओरिएंटेशन क्या होगा, इधर आ जाएगा। फ्लैप का ओरिएंटेशन अगर चेंज हो गया तो हिंज हिंज पोजीशन इधर तो बियरिंग लगा हुआ है और इसका पोजीशन भी ऊपर में चला जाएगा। अगर सपोज ये फ्लैप इधर आ जाएगा तो क्या होगा, इसका ओरिएंटेशन भी ऐसा हो जाएगा। इसका ओरिएंटेशन ऐसा हो जाएगा तो क्या होगा, इसका जो मरकरी स्विच है, ये मरकरी स्विच का अंदर में जो मरकरी है इसका जो एनओ कॉन्टैक्ट है एनसी हो जाएगा। अगर एनसी हो गया तो डीसी तो एक तरफ है, तो वो डीसी का भी कांटेक्ट हो जाएगा। डीसी का कांटेक्ट हो गया तो ट्रिप सर्किट में, ट्रिप सर्किट, ट्रिप सर्किट कहाँ रहता है? सर्किट ब्रेकर में रहता है। ये thirty three, one thirty two, two twenty, four hundred, seven sixty five सभी ब्रेकर में ट्रिप सर्किट रहता है। दो, दो, दो ट्रिप सर्किट रहता है। तो क्या होगा, ये ट्रिप सर्किट का डायरेक्ट कनेक्शन होता है। ये ट्रिप सर्किट में डीसी मार देगा, वो 220 वोल्ट डीसी हो सकता है, 110 वोल्ट डीसी हो सकता है, एज पर द रिक्वायरमेंट और as per the company specifications. So उसमें क्या होगा, ट्रिप सर्किट में डीसी चला जाएगा, सर्किट ब्रेकर को ट्रिप कर देगा। तो कौन सा सर्किट ब्रेकर को ट्रिप करेगा? Transformer का जो सर्किट ब्रेकर है और कॉन्स्टेंट सर्किट ब्रेकर जो है उसको ट्रिप करेगा। तो Transformer क्या होगा, Transformer ऑफ हो जाएगा। तो इसमें क्या है, बढ़िया बढ़िया अमाउंट ऑफ प्रोटेक्शन हो जाएगा। इसमें अगर कोई आर्किंग ज़्यादा टाइम रहेगा तो क्या होगा, आर्किंग ज़्यादा टाइम रहेगा तो Transformer का ऑयल में आग लग सकते हैं। तो उसमें जो स्टाफ है और जो प्रॉपर्टी है वो लॉस होने का चांस बढ़िया हो जाता है। तो इसमें क्या होगा, अगर अर्ली स्टेज डिटेक्शन हो जाएगा तो Transformer आउट हो जाएगा, unhealthy part separated from the healthy part. So क्या होगा, उसमें बढ़िया फॉल्ट हो जाएगा, बढ़िया प्रोटेक्शन हो जाएगा, बढ़िया लॉसेस नहीं होगा। सो ये पूरा Buchholz Relay का प्रिंसिपल है। सो अगर इधर गैस जनरेट हो गया, क्या होगा, इसमें दो तरफ दो तरफ दो वाल्व रहता है। कुछ कुछ Transformer में वाल्व तो नीचे तक रहता है और कुछ Transformer में ऊपर तक रहता है। अगर ऐसा हुआ, Buchholz Relay ऑपरेट हुआ, अलार्म आया, बुकोल्स अलार्म आया, तो क्या करना होगा, तो Transformer तो ऑफ हो गया, दोनों साइड सर्किट ब्रेकर का दोनों साइड का आइसोलेटर ओपन करके ओपन करके और एलवी साइड को भी डिस्कनेक्ट करके क्या होगा, Transformer को इंस्पेक्शन करना होता है। Transformer का इंस्पेक्शन करना होता है क्या, Buchholz Relay का जो वाल्व होता है उसको रिलीज करके जो गैस फॉर्मेशन हुआ है उसको कलेक्ट करना पड़ता है। एक्चुअली वो गैस कहाँ जाएगा, लैब में जाएगा। लैब में जाएगा, एनालिसिस होगा कौन सा गैस जनरेट हुआ है। अगर बढ़िया अमाउंट ऑफ गैस जनरेट हुआ है तो उसको कलेक्ट करना है, उसको हीलियम फीलियम वगैरह वगैरह पूछू बहुत गैस रहता है। तो वो गैस गैस का जो क्वांटिटी है और गैस का जो डेंसिटी है वो देख के पता चलता है Transformer का अंदर में क्या हुआ है। एक्चुअली ये जो ब्लड टेस्ट होता है।
ऐसा ही है। वो उसका अंदर में क्या प्रॉब्लम हुआ है वो गैस एनालिसिस करके बोल देना है, ठीक है। तो ये तो था Buchholz Relay का फंडा। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो शेयर करो, सब्सक्राइब कर दो और दोस्तों के साथ भी शेयर कर दो। Thank you, thank you for watching my video.